मम्मी, मम्मा, मम्मा।
अरे ये क्या तरीका है अर्श, रिमोट क्यों फेंका तुमने? टूट गया तो टीवी कैसे देखोगे फिर?
टीवी का फायदा है क्या जब लाइट ही नहीं है? आज मेरा फेवरेट शो आने वाला था, मेरा मन कर रहा है इस टीवी को ही फोड़ दूं।
चुप हो जाओ अर्श, इधर आओ, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ। देखो अर्श, मुझे पता है इस वक्त तुम्हें बहुत गुस्सा आ रहा है, जैसे surdas को आता था।
अब surdas कौन है मम्मा?
surdas, कहानी सुनोगे?
हाँ।
बहुत साल पहले भगवान कृष्ण का एक बहुत बड़ा भक्त था, उसका नाम था surdas. surdas जन्म से ही देख नहीं सकते थे, मगर surdas ने अपने मन में ये ठान ली थी कि उन्हें भगवान कृष्ण को ढूंढना ही ढूंढना है और उनको देखना है। तो इसलिए surdas अपने गुरुदेव के पास गए और उनसे बोले, गुरुदेव मुझे कोई ऐसा रास्ता बताइए जिससे मैं अपने कन्हैया को पा सकूं, उनके निकट जा सकूं, उन्हें देख सकूं। अब गुरुदेव जानते थे कि surdas भगवान कृष्ण का बहुत बड़ा भक्त है, मगर वो ये भी जानते थे कि surdas को गुस्सा बहुत आता है और जिसे गुस्सा बहुत आता है ना, वो भगवान के निकट नहीं आ सकता। तो ये सोचकर गुरुदेव ने उनसे कहा, हे शिष्य, मैं तुम्हें भगवान के निकट जाने का रास्ता तो बताऊंगा, मगर उसके लिए तुम्हें एक महीने तक ईश्वर का नाम जपना होगा। तुम जो भी काम करो तुम्हें ईश्वर का नाम लेके करना होगा और फिर एक महीने बाद स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहन के तुम मेरे पास आना, तब मैं तुम्हें प्रभु के निकट जाने का रास्ता बताऊंगा। surdas खुश हो गए, वो गए। उन्होंने एक महीने तक भगवान का नाम जपा, जो भी काम किया उसमें भगवान का नाम लिया, जैसे जैसे गुरुजी ने कहा था वैसे वैसे किया। और फिर जब एक महीना खत्म हुआ तो वो नदी में स्नान करने के लिए गए।
स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहन के जैसे ही वो गुरुजी के पास जाने लगे, तभी वहां झाड़ू लगा रहे एक व्यक्ति से गलती से उनके ऊपर कूड़ा गिर गया और वो गंदे हो गए। बस surdas को बड़ा गुस्सा आया। उसने उसको बोला, ए मैं तो अंधा हूं पर तुम तो देख सकते हो, तुमने क्या किया, मेरे सारे कपड़े गंदे कर दिए, मेरा कितना समय खराब कर दिया, अब मुझे फिर से स्वच्छ होना पड़ेगा, फिर से सब कुछ करना पड़ेगा। बहुत गुस्सा करा उन्होंने। गुरुजी ये सब देख रहे थे। तो गुरुजी बोले, surdas, अभी तुम आध्यात्मिक ज्ञान और अभ्यास के लिए तैयार नहीं हो। तुम एक काम करो, तुम फिर से जाओ और फिर से एक महीने के लिए वही पूरी प्रक्रिया करो। फिर एक महीने बाद नदी में स्नान करके स्वच्छ कपड़े पहन के मेरे पास आना, तब मैं तुम्हें भगवान के निकट जाने का रास्ता बताऊंगा। surdas फिर गए, फिर एक महीने वही सारी प्रक्रिया की, हर काम करते वक्त भगवान का नाम लिया, जैसा जैसा गुरुजी ने कहा था वैसा वैसा किया। और फिर एक महीना खत्म होने पे स्नान करके वो गुरुजी के पास आने लगे। मगर फिर से वो झाड़ू वाला मिला और गलती से उस झाड़ू वाले ने अपना कचरा surdas के ऊपर फिर से फेंक दिया। surdas फिर से बहुत नाराज हुए और फिर जब वो गुरुजी के पास गए तो फिर से गुरुजी ने कहा, surdas, अभी तुम आध्यात्मिक ज्ञान और अभ्यास के लिए तैयार नहीं हो भाई, तुम फिर से जाओ, एक महीने फिर से वही सब प्रक्रिया करो और एक महीने बाद नदी में स्नान करके मेरे पास आना। surdas फिर वापस आ गए। फिर एक महीने तक उन्होंने वैसे ही किया जैसा गुरुजी ने उन्हें कहा था। और फिर जब वो स्वच्छ कपड़े पहन के बाहर जाने लगे तो रास्ते में surdas को वही झाड़ू वाला मिला। उसने देखा surdas एकदम नई धोती, नया कुर्ता पहन के आ रहा है। फिर क्या था, तो उस झाड़ू वाले को याद आया, ये तो वही व्यक्ति है जिसने बिना मेरी किसी गलती के मुझ पे इतना गुस्सा किया था, मुझे डांटा था। उसने कहा चलो बदला लेना चाहिए। उसके पास जितना भी कचरा इकट्ठा था उसने लेके surdas के ऊपर फेंक दिया। मगर इस बार surdas को बिल्कुल गुस्सा नहीं आया। surdas ने हाथ जोड़कर उससे कहा, हे बंधु, आज मैं तुम्हारा धन्यवाद अदा करता हूँ। तुम तो मेरे गुरु हो, तुमने मुझे मेरे गुस्से पे नियंत्रण करना सिखा दिया। मैं तुमसे क्षमा मांगता हूँ कि मैंने तुमसे गुस्सा किया, पर अब मैं क्रोध के बहुत ऊपर आ चुका हूँ। ये सुनकर उस व्यक्ति को भी अपनी गलती का एहसास हुआ। उसने भी surdas से क्षमा मांगी। ये सारा नज़ारा गुरुजी भी देख रहे थे।
पर आज गुरुजी को समझ में आ गया कि surdas अब भगवान से मिलने के लिए तैयार हैं। इसलिए उन्होंने surdas को अपने आश्रम बुलाया और उनका आध्यात्मिक ज्ञान शुरू करा दिया। जरा सोचो अर्श, जब surdas पर उसने वो कचरा फेंका होगा तो surdas को कितना गुस्सा आ सकता था। उनकी पूरे महीने की मेहनत एक पल में उसने खराब कर दी। लेकिन उन्हें गुस्सा नहीं आया, बल्कि उन्होंने उस व्यक्ति को ही अपना गुरु बना लिया, है ना। ऐसे ही हमारी डे टू डे लाइफ में कई बार ऐसा बहुत कुछ होता है जिससे हमें गुस्सा आ सकता है, मगर ये हमारे ऊपर है कि हम उस पर गुस्सा करें या उसमें कोई ना कोई अच्छाई ढूंढ लें, और इस तरह हम अपने गुस्से पे कंट्रोल कर सकते हैं, है ना।
पर मम्मा, लाइट जाने में क्या अच्छा है?
अच्छा है ना अर्श? देखो, लाइट गई तो आपने टीवी नहीं देखा, आपने मम्मा से बातें करी, एक नई कहानी सुनी, है ना, और मम्मा और बेटू का बॉन्ड और स्ट्रोंग हो गया, है ना।
You are right mamma, I love you.
I love you too. ऐसी ही और कहानियां देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा YouTube channel mind wars.